Kolkata में लेडी डॉक्टर के साथ हुए दुष्कर्म और मर्डर के मामले में अब टीएमसी नेता भी विरोध के स्वर उठाने लगे हैं। तृणमूल सांसद Sukhendu Shekhar Roy ने कहा है कि उनकी भी बेटियां हैं और पोतियां हैं, इसीलिए वे हड़ताली डॉक्टरों को ज्वाइन करने जा रहे हैं। वहीं आरोपी के खिलाफ कई खुलासे हुए हैं जो चौंका देने वाले हैं। बिना देर किए इन दोनों राज्यों से पर्दा उठाती हूं और पूरा वाकया आपको बताती हूं। आखिर क्यों टीएमसी नेता भी विरोध के स्वर उठाने लगे हैं और क्या है वो आरोपी के वो राज। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। कोलकाता की महिला रेजिडेंट डॉक्टर के साथ दुष्कर्म और मर्डर के मामले में तृणमूल कांग्रेस यानी कि टीएमसी सांसद ने बड़ा ऐलान किया है। टीएमसी के राज्यसभा सांसद Sukhendu Shekhar Roy ने कहा है कि वे भी डॉक्टरों की हड़ताल में शामिल होने जा रहे हैं। सुखेंदु के ऐलान के मुताबिक वे हड़ताली डॉक्टरों को ज्वाइन करेंगे। सुखेंदु ने कहा है कि मैं प्रदर्शनकारियों को ज्वाइन करने जा रहा हूं क्योंकि मेरी भी लाखों बंगाली परिवारों की तरह एक बेटी और छोटी पोती है। हमें इस मौके पर उठ खड़ा होना चाहिए। महिलाओं के खिलाफ क्रूरता बहुत हो चुकी है। टीएमसी सांसद ने कहा, आरजी कर अस्पताल में बलात्कार और निर्दयतापूर्वक हत्या की गई। वे कौन लोग हैं, अब सीबीआई जांच करेगी। खैर, मुझे सीबीआई पर कोई भरोसा नहीं है, वे मूर्ख है। फिर भी सच्चाई सामने आनी ही है। दरिंदों को बचाने की कोशिश क्यों की जा रही है? जो भी इस अपराध के लिए जिम्मेदार है उसे फांसी पर लटकाया जाना चाहिए।
सेमिनार हॉल में मिली थी लाश।
दरअसल 9 अगस्त को कोलकाता की आरजी कर अस्पताल के सेमिनार हॉल में एक महिला डॉक्टर का शव मिला। इसके बाद से ही रेजिडेंट डॉक्टर मामले में पीड़िता के लिए न्याय की गुहार लगा रहे हैं। सरकारी आरजी कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ड्यूटी पर तैनात 31 वर्षीय पोस्ट ग्रेजुएट रेजिडेंट डॉक्टर के साथ 8 अगस्त की रात कथित तौर पर यौन उत्पीड़न किया गया और उसकी हत्या कर दी गई। अधिकारियों ने चेस्ट मेडिसिन विभाग के सेमिनार हॉल में द्वितीय वर्ष की छात्रा का अर्धनग्न शव बरामद किया था, जिस पर कई चोटों के निशान भी पाए गए।
फेमिना डॉक्टरों की हड़ताल जारी।
वहीं आपको बता दें कि डॉक्टरों के संगठन Federation of All India Medical Association के डॉक्टर्स का कहना है कि जब तक सरकार डॉक्टरों के लिए सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट लागू नहीं करती तब तक उनका आंदोलन खत्म नहीं होगा। आंदोलन के चलते ओपीडी सहित कई सेवाएं प्रभावित हो रही हैं। हालांकि रेजिडेंट डॉक्टर के एक संगठन Federation of Resident Doctor Association ने अपनी हड़ताल वापस ले ली है। इस बीच मामले की जांच अब सीबीआई के हवाले कर दी गई है।
अपने घर को भी नहीं बख्शा ये दरिंदा।
अब मैं आपको आरोपी के कुछ ऐसे खुलासे बताती हूं जिसे सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ट्रेनी लेडी डॉक्टर के साथ दुष्कर्म और मर्डर के आरोपी संजय राव को लेकर पुलिस ने कई हैरान करने वाले खुलासे किए हैं। पुलिस ने उसकी ऐसी काली करतूतें बयां की हैं जिससे हर कोई हैरान है। रॉय ने 4 शादियां कर रखी थी, 3 बीवियां उसके जुल्म से तंग आकर पहले ही उसे छोड़ चुकी थी। पत्नी तो छोड़िए, उसने अपनी मां और बहन तक को नहीं छोड़ा था। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। पुलिस सूत्रों के मुताबिक संजय रॉय की सास ने उसके खिलाफ कालीघाट थाने में शिकायत भी दर्ज करा रखी है, जिसमें उस पर पत्नी से मारपीट का आरोप लगाया गया था। पुलिस के मुताबिक रॉय ने अपनी मां और बहन के साथ भी हिंसक घटनाओं को कबूल किया है। उन्होंने बताया कि पुलिस ने जब सिविक वॉलंटियर संजय रॉय को गिरफ्तार किया तब भी वे खूब अकड़ रहा था। पूछताछ के दौरान रॉय ने पुलिस से कहा कि मुझे फांसी दे दीजिए।
संजय की बहन से की गई बात तो खुले कई राज।
आरोपी की बहन से पूछा गया कि क्या वे वाकई में संजय की बहन है। इस पर उन्होंने कहा कि हाँ, वे संजय की बहन है। मामले की सीबीआई जांच के बारे में बात करते हुए उनसे पूछा गया कि क्या उन्हें इस बात की जानकारी है कि केस अब सीबीआई के हवाले कर दिया गया है। इस पर उन्होंने कहा कि हाँ, मुझे पता है और इस बात की खुशी भी है कि अब सीबीआई इस मामले की जांच करेगी। उन्हें तय करने दीजिए कि इस मामले में कौन दोषी है। संजय की बहन ने आगे कहा कि उनकी संजय के साथ कोई रिश्ता नहीं है, वो लंबे समय से उनके संपर्क में नहीं है। फिलहाल अभी इस बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है कि उसे फंसाया गया है या फिर नहीं। उन्होंने कहा कि इस समय मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है, सभी जानकारियां टीवी और समाचारों से ही मिल रही है।
बेटी का चेहरा देखने के लिए पिता को 3 घंटे इंतजार कराया।
शुरुआत में इस मामले को आत्महत्या बताया गया था, फिर शव की हालत को देखकर दुष्कर्म होने की बात कही गई। आरजी कर अस्पताल के चेस्ट मेडिसिन विंग के सहायक अधीक्षक ने सबसे पहले पीड़िता के परिवार को घटना की जानकारी दी। पीड़ित डॉक्टर के पिता को बताया गया कि उनकी बेटी ने आत्महत्या कर ली है, इसलिए तुरंत हॉस्पिटल पहुंचे। खबर सुनते ही डॉक्टर की मां फूट फूट कर रोने लगी। रो रो कर उनका हाल बुरा हो गया तो पड़ोसी भी उनके घर पहुंचे। डॉक्टर की पड़ोस में रहने वाली एक रिश्तेदार ने बताया कि जब पिता अस्पताल पहुंचे तो उन्हें अपनी बेटी का चेहरा देखने के लिए 3 घंटे तक इंतजार करना पड़ा। माता और पिता ने अस्पताल प्रशासन से अपनी बेटी का चेहरा दिखाने की गुहार लगाई, लेकिन हॉस्पिटल प्रशासन उन्हें टरकाता रहा।
शरीर पर नहीं थे कपड़े, पैर 90 डिग्री तक घूमा था।
रिश्तेदार ने बताया कि जब डॉक्टर के पिता ने 3 घंटे के इंतजार के बाद बेटी का शव देखा तो शॉक्ड रह गए। डॉक्टर की बॉडी पर एक भी कपड़ा नहीं था। उसके पैर 90 डिग्री पर एक दूसरे से अलग थे और ऐसा तभी हो सकता है जब तक कि पेल्विक गर्डल टूट ना जाए, जिसका मतलब है कि वे फट गई थी। उसका चश्मा टूटा हुआ था और आंखों में चश्मे के टुकड़े भी थे। उसके मुंह से खून निकलने के निशान भी थे। पिता को बेटी की एक तस्वीर क्लिक करने की अनुमति दी गई, जिसे बाहर आकर उन्होंने अपने रिश्तेदारों को दिखाया। जख्मी शरीर, चीरे हुए पैर इसका इशारा कर रहे हैं कि हत्या करने वाला एक अकेला संजय रॉय नहीं था, कई लोगों ने मिलकर ट्रेनी डॉक्टर की जान ली है। कोलकाता पुलिस ने इस केस में एक आरोपी को गिरफ्तार तो किया है और अब सीबीआई के सामने इस केस के अन्य आरोपी को सामने लाने की चुनौती है।
ऐसे पकड़ा गया संजय।
वहीं शुक्रवार सुबह पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनी डॉक्टर की लाश मिली थी, जिस पर बेरहमी से जुल्म ढाने के निशान थे। पुलिस ने इस मामले में मुख्य आरोपी रॉय को शनिवार को उसके घर से गिरफ्तार किया और बीएनएस की धारा 64 यानी कि दुष्कर्म और 103 यानी कि हत्या के तहत मामला दर्ज किया है। रॉय आरजी कर अस्पताल में पुलिस चौकी पर तैनात था और उसका अस्पताल के सभी विभागों में आना जाना लगा रहता था। वारदात वाले दिन के सीसीटीवी फुटेज में वो तकरीबन 3 बजे अस्पताल के अंदर घुसता दिख रहा था और काफी देर बाद वो बाहर निकला। पुलिस ने उसका मोबाइल फोन भी जब्त कर लिया है। वहीं इस मामले में अब अस्पताल के दूसरे डॉक्टरों के साथ साथ 5 पुलिस वालों से पूछताछ करके बयान दर्ज कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक आरोपी को अश्लील फिल्में देखने की लत थी और उसे महिलाओं के इर्द गिर्द मंडराने वाले व्यक्ति के रूप में भी जाना जाता था। एक पुलिस अधिकारी ने कहा कि उसके मोबाइल फोन पर पोर्नोग्राफी की सामग्री काफी परेशान करने वाली और हिंसक थी। हम उसके दिमाग की स्थिति के बारे में सोच रहे हैं क्योंकि इस तरह की चीजें देखना काफी अस्वाभाविक है।
क्या है रेजिडेंट डॉक्टरों की डिमांड?
आपको ये भी बता दें कि आखिर डॉक्टरों की मांग क्या है। तो पहली मांग है मामले को बिना देरी किए तुरंत सीबीआई के हवाले किया जाना चाहिए, जो कि अब हो चुका है। वहीं दूसरी मांग है प्रिंसिपल के साथ साथ एमएस और अस्पताल के सिक्योरिटी इंचार्ज का तुरंत इस्तीफा लिया जाए। तीसरी मांग है केंद्र सरकार से लिखित में यह आश्वासन मिले कि डॉक्टरों के लिए सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट लागू किया जाएगा। वहीं चौथी मांग है मृतक डॉक्टर के नाम पर किसी मेडिकल कॉलेज के बिल्डिंग या लाइब्रेरी का नामकरण किया जाना चाहिए। पांचवी मांग है डॉक्टर के परिवार को पर्याप्त मुआवजा दिया जाए। और आखिरी और छठी मांग है डॉक्टरों पर शारीरिक हमले के खिलाफ पुलिस सख्त कार्रवाई करे।
पोस्टमार्टम रिपोर्ट में खुलासा।
वहीं इस मामले की पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी सामने आ चुकी है, जिसे पुलिस ने पीड़िता के परिवार को सौंपा था। इस रिपोर्ट में हत्या से पहले प्रकृति और सेक्सुअल पेनिट्रेशन की बात कही गई है। बताया गया है कि पीड़िता की गला घोंटकर हत्या हुई है, उससे पहले उसके साथ दुष्कर्म हुआ था और आरोपी ने 2 बार उसका गला घोटा था। उसकी मौत सुबह 3 से 5 बजे के बीच हुई थी। तो फिलहाल मेरे साथ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।